तो आज हम लोग सीखने वाले हैं फाइव मार्क्स का एप्लीकेशन। तो सबसे पहले क्या करना होगा, आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा, क्योंकि हम यहां टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधा चलते हैं how to write an application, क्योंकि लेटर का वीडियो आप लोग देख चुके हैं और आप लोग को ऐसा लग रहा होगा कि नहीं सर हम लोग आसानी से लेटर लिख सकते हैं। अब देखिए एप्लीकेशन या तो एप्लीकेशन बोला जाता है या फॉर्मल लेटर। कभी-कभी फॉर्मल लेटर में देखिएगा कि write a letter to your principal, अरे भाई वही चीज है, वही चीज है हमारा एप्लीकेशन बोलिए या लेटर बोलिए फॉर्मल, ठीक है ना। आइए हम देखते हैं सीधा कैसे एप्लीकेशन लिखने का क्या ट्रिक हो सकता है। मात्र पांच मिनट हमको दीजिए, इसके बाद आप ये कहिएगा कि नहीं सर हम अब कोई भी टॉपिक पर आसानी से एप्लीकेशन लिख सकते हैं। आइए सबसे पहले हम लोग को क्या करना है, जैसे ही आपका दिया होगा एग्जाम में दिया रहता है, जैसे हम मान लेते हैं कि write a letter to your principal for your transfer certificate या फॉर टेन डेज लीव या for function in our school in our college, कुछ भी हो, बट वे ट्रिक तरीका सिर्फ और सिर्फ एक होना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ एक होना चाहिए, ठीक है। आइए तो सबसे पहले क्या, सबसे पहले क्या देखिएगा, सबसे पहले हम लोग क्या लिखते हैं जी, तो to the principal, to the principal. अब कोई कोई टीचर यहां टू द हेडमास्टर भी लिखा देते हैं, बुक्स वगैरह में भी दिया रहता है, जो बिल्कुल गलत नहीं है, वो भी आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है। अरे बात समझ में ना, टू द प्रिंसिपल. अब यहां हम लिख रहे हैं, आपको मेंशन नहीं करना है, मतलब ये लिखना नहीं है नेम ऑफ कॉलेज, क्योंकि ट्वेल्व के एग्जाम दे रहे हो तो भाई कॉलेज में ही होंगे, ये अंडरस्टूड है, ये आपको लिखना नहीं है, बस मन में रखना है। जैसे हम यहां लिख देते हैं, हमारे यहां है S college, okay, S college Vikramganj, ठीक है। आप अपने कॉलेज का मतलब नेम ऑफ कॉलेज, आपको क्या लिखना है, नेम ऑफ कॉलेज, बहुत इजी है और आसानी से फाइव आउट ऑफ फाइव आप ले सकते हो, ठीक है। कमेंट जरूर करिए कि हाँ सर हम लोग अब लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं। सबसे पहले टू द प्रिंसिपल, ये तो भाई सबको याद रहता है। फिर क्या, नेम ऑफ कॉलेज या कॉलेज नेम, जो भी, ये माइंड में रखना, ये लिखना नहीं, आप लिख मत दीजिएगा जाकर नेम ऑफ कॉलेज, नहीं, ये माइंड में रखना है। तीसरा चीज आपको क्या लिखना है, सब्जेक्ट। तीसरा चीज क्या लिखना है जी, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट का मतलब क्या, आपका सब्जेक्ट क्या है, आप किस लिए लिख रहे हो लेटर या किस लिए लिख रहे हो एप्लीकेशन, ठीक है ना। लेटर हम फॉर्मल का बात कर रहे हैं, ठीक है। देखिए अब सब्जेक्ट में क्या लिखिएगा, मान लीजिए आप ट्रांसफर सर्टिफिकेट, तो फॉर, फॉर ट्रांसफर For transfer certificate. अब मान लीजिए हम ये लिख रहे हैं और एग्जाम में आ गया टेन डेज लीव, तो आप लिख लीजिएगा यहां पर टेन डेज लीव के लिए। आ गया कि फंक्शन इन स्कूल में लिखने के लिए, अरे बात समझ में ना, क्लीनिंग इन आवर स्कूल में लिखने की, सर हमारे स्कूल में हमारे कॉलेज में क्लीनिंग नहीं रहता है, तो for cleaning in our school our college, मतलब कुछ भी जो भी आपका टॉपिक दिया जाएगा वही सब्जेक्ट में लिखा जाएगा, ठीक है ना। आ, अच्छा जी आगे बढ़ते हैं। अब यहां से आपको क्या लिखना है सर, ठीक है, उसको एक पॉइंट छोड़कर थोड़ा सा यहां नीचे कर देते हैं, एक मिनट रुकिएगा, और आसानी से आप लिखिएगा, कोई दिक्कत नहीं। सर ये सब में आपको लिखना है must humbly, must humbly and respectfully, and respectfully I beg to, I beg to say that, I beg to say that. सुनिएगा, मस्ट हम्बली एंड रिस्पेक्टफुली, इसके कहने का मतलब क्या है, यहां जैसे हिंदी में भी ये चल सकता है, हिंदी में भी सेम, सबसे पहले सेवा में श्रीमान जो आप लिखते हो, एकदम यहां से आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों का काम चल जाएगा, ठीक है ना। अच्छा जी, सब्जेक्ट कॉलेज नेम लिख दिए, सब्जेक्ट लिख दिए सर, मस्टली मतलब most humbly and respectfully I beg to say that, निवेदन पूर्वक कहना है, मैं कहना चाहता हूं। अब क्या कहना चाहते हैं उसी बात को माय डियर स्टूडेंट मेंशन कर दो। Say that I want to, okay, I want to. अब देखिए हम बोलना चाहते हैं ट्रांसफर सर्टिफिकेट के लिए, ट्रांसफर सर्टिफिकेट आप लेना चाहते हैं तो आप क्या लिखिएगा, I want to take my admission in higher college. अरे बात समझ में ना, या my family, my family is transfer from another place, that's why we can not, we can not, जैसे कि हम लोग अब यहां नहीं रह सकते हैं, we can not live at now. अरे बात समझ में ना, हम लोग अभी नहीं रह सकते हैं यहां, so I required transfer certificate. कुछ भी आप लिखो कि मेरे फैमिली का यहां से ट्रांसफर हो गया है, या मैं और हायर कॉलेज के लिए, हायर और कॉलेज के लिए मैं दूसरे कॉलेज में एडमिशन लेना चाहता हूं, that's why I require transfer certificate. अरे बात समझ में, इतना आपको खुद माय डियर स्टूडेंट लिखना होगा, ठीक है ना, इतना आपको लिखना होगा। ये चीजें, ये चीजें तो भाई सब में आपको लिखना पड़ेगा। इसको क्या करिएगा पता है, दो से तीन बार आसानी से आप लिख डालो अपने कॉपी में, एकदम याद हो जाएगा, एकदम चीजें। अब कितना कहेगा सर यही वाला चीज, अब तो भाई इतना तो आपको लिखने आता होगा, एकदम सिंपल लैंग्वेज में बना कर भी लिख दीजिए, कोई आपको काटने वाला नहीं है, ठीक है। आप मान लीजिए that I want to take my admission in higher college, That's why या so I required transfer certificate of this college, मुझे ट्रांसफर सर्टिफिकेट की जरूरत है इस कॉलेज का, ठीक है ना। अच्छा, फिर यहां तक जो आप लोग लिख लिए, यहां तक एप्लीकेशन बहुत बड़ा चीज नहीं होता है, ये एप्लीकेशन जो होता है ना वो छोटा ही होता है, लेटर थोड़ा सा बड़ा चीज होता है और लेटर को हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है ना। अच्छा जी, अब आप क्या लिखिएगा वहां तक, ठीक है ना। उसके बाद आप यहां तक लिखने के बाद अब नीचे लिखिएगा I shall highly, I shall highly obliged for this work, for this work, मैं इस कार्य के लिए आपका सदा आभारी रहूंगा। फॉर दिस वर्क, मैं इस कार्य के लिए आपका सदा आभारी रहूंगा। अरे बात समझ में ना, मतलब आपको कितना चीज लिखना है माय डियर स्टूडेंट, आप देख सकते हो इतना लिखे, फिर लास्ट में आप, ठीक है ना, इस चीज को जो लिखना है ना, यहां से पैराग्राफ चेंज करके यहां तक लिखे, फिर वहां से पैराग्राफ चेंज कर दीजिएगा, यहां तक लिख दीजिएगा, यहां आप स्क्रीनशॉट लीजिए और एक एक एप्लीकेशन आपको लिखना है, हम होमवर्क देते हैं, उसके बाद लास्ट में आपको यहां डालना होगा आपको, ठीक है ना, योर, नीचे में वहां स्पेस नहीं था, नीचे में हम लिख रहे हैं <coughs> सॉरी, योर ऑबेडिएंटली, ठीक है ना, यहां आपको इसमें नेम लिखना होगा, इसमें आपका रोल नंबर, क्योंकि आप लिख रहे हो स्कूल कॉलेज में ना, यहां आपको सेक्शन लिखना होगा। आ रहा है बात समझ में आ रहा है? और, और फिर आसानी से ये सब चीजें नहीं देना है और आसानी से आप फाइव आउट ऑफ फाइव प्राप्त कर सकते हो, कोई भी नहीं रोक सकता है, आसानी से आप लिख सकते हो, ठीक है। तो कमेंट जरूर करिएगा इस चीज पर कि आप लिख सकते हो कि नहीं, ठीक है ना। आपका होमवर्क क्या है हमने दे दिया कि एक आपको एप्लीकेशन लिखना है, ठीक है ना, और उसको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में करना है, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, जय हिंद।